नमस्कार मित्रो स्वागत है आपका इस यूट्यूब चनल पे हाई स्कूल पास वाली भरती में बीटक वा एंटक वाले भी देश का रुज्ञान शुरुआत से सरकारे नौकरी की तरफ रहा है हर वर्के हर तपके के इंसान को सरकारे नौकरी की चाह होती है चाहे वो बड़े घर से हो और चाहे चोटे घर से इसके पीछे कारण भी है कि सेफटी सेक्योर्टी जो शायद आज भी प्राइवेट जॉप्स में नहीं है लेकिन जो रेशियो नौकरी और इस पॉपलेशन का है वो इतना जादा है कि कभी भी पूर्टी नहीं हो सकती और आज भी वैसा ही कुछ हाल है देखते हैं खबर क्या है तो देश भर में बिरोजगारी की क्राफ लगातर बढ़ रहा है और सरकारी भी भागों में पदों की संक्या घटती जा रही है निजी छेतर में रोजगार के साधन सीमित हैं जो है भी उनमें सामाजिक सुरक्षा नहीं है ऐसे में अधिकतर युवाओं का रुज़ान सरकारी नौकरी की तरफ है आलम यह है कि कुछ सौ पदों के लिए लाखों आविदन आ रहे हैं यहीं नहीं हाई स्कूल स्तर की पढ़ाई से मिलने वाली चपरासी अनुचर दफ्तरी जैसी नौकरी के लिए बीटेक, एमटेक, बीएसी, एमसी वालों ने भी बड़ी संख्या में आविदन किये हैं इन्होंने उच्च तक्नीकी सिक्षा ग्रहन की लेकिन रोज़कार ना मिलने के काराण चपरासी जैसे पद पर भी नौकरी करने को तयार है कर्मचारी चैन आयोग की ओर से केन सरकार की विभागों और मंद्रेयालों में मल्टी टास्किंग स्टाफ परीक्षा से चपरासी अनुचर दफ्तरी आधी के 1198 पदों पर सेंटरल बोर्ड ओफ इंडिरेक्ट टेक्स एंड कस्टम एवं सेंटरल ब्यूरो ओफ नार्कोटेक्स में हवलदार के 360 पदों पर भरती होनी है इसके लिए योग्यता हाई स्कोल निर्धारत की गई है 30 जून से 21 जुलाई 2023 तक आवेदन लिया गया देश भर में करीब 25,333 अभ्यरतियों ने आवेदन किया मतलब आप देख सकते हैं कि 25 लाख बच्चे करीब इसमें 25,5 लाख बलकी कहेंगे उन्होंने आवेदन किया इसमें से MSC, मद्देचेत, UP, बिहार और करीब 7 लाख बलकी 8 लाख कही आवेदन आए चैन के लिए एक परिक्षा होती है जो 1-14 सितंबर तक कराई जा सुकी है कही और रोजगार ना मिलने के करण यूपी वब बिहार के उच्च सिक्षत युवा भी इस पद के लिए कतार में खड़े हैं यूपी और बिहार के हाई स्कूल पास करीब 1 लाख से आसपास अवेदन आए जबकि 6 लाख से उपर अवेदन अन उच्च सिक्षत अवेदन के है इसकी परिक्षा में कई अवेदन ने सॉलवर बैठाने का प्रयास भी किया है चौदा सॉलवर परिक्षा के दौरान पकड़े भी गए थे तो ये एक केवल पुरानी भरती जिसका पेपर हो चुका है उसकी रूप रेखा समझाने का प्रयास किया गया है कि देश की स्थिती किस तरफ जा रही है आज भी जो एक संख्या होती है ये सब को समझने वाली बात है जो बिरोजगारी जो शब्द यूज होता है ये हर उस विक्ति के लिए है जो पढ़ लिखकर तयार हो चुका है अब उसकी पढ़हाई किस प्रकार की है ये बात अलग होती है आप भी जानते हैं ऐसे आप एक कई मित्र होंगे जो केवल डिगरी लेकर बैटे हैं लेकिन क्या वो वाकई डिगरी के डिजर्विंग परसन है तो नहीं तो वो लोग भी फॉर्म भरेंगे और ऐसे ही लोग जो डिजर्विंग नहीं है जन्होंने वो डिगरी फर्जी तरीके से हासिल करी है किसी भी छंद से पैसे से या किस तरीके से भी वो ही सौलवर बढ़ालते हैं पेपर को फसा देते हैं और पेपर या भरती लगातार चलती रहती है ये है इस वक्त भरतियों के हाल लास्त अपने वीडियो देखिए उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद आपका दिल शुब हो